हाय दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे एक ऐसे बड़े घोटाले की जो निकलता हुआ खबरों के साथ साथ आता हुआ मार्केट के अंदर दिख रहा है। और अगर इसको कंसिडर करते हैं तो डेफिनेटली आप ये समझ सकते हैं कि ये बहुत बड़ा banking घोटाला साबित होगा देश का अब तक का। जी हाँ जी, लगभग बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए जो बैंकों के लोन के तौर पर लिए गए और कभी चुकाए ही नहीं गए, और बैंकों ने इसको हमेशा से अपने एनपीए के अंदर, नॉट परफॉर्मिंग एसेट के अंदर दिखाते हुए इसको काफ़ी टाइम से इग्नोर किया। और डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि ABG Shipyard के अंदर अगर मैं इसकी टोटल वैल्यू की बात करूं तो लगभग इसका शेयर एक रुपये बारह पैसे बारह पैसे पर ट्रेड करता हुआ दिखता है। और इसकी ओवरऑल वैल्यू कंपनी की एसेट की देखी जाए तो लगभग ग्यारह करोड़ रुपए दिखाई देती है। और ऐसे टाइम पे अगर आप देखें ग्यारह करोड़ की ओवरऑल वैल्यू वाला एक शेयर या कंपनी जो लगभग बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए का घोटाला करता हुआ आपको आज दिखाई देता, तो डेफिनेटली आप ये समझ सकते हैं कि banking सेक्टर के अंदर इतनी बड़ी वीकनेस और उन banking सेक्टरों के इतने ज़्यादा पैसे अगर कोई गबन कर लेता तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जब लास्ट टाइम इतनी बड़ी न्यूज़ के साथ जब विजय माल्या जी हो या फिर कोई और भी हो जिसने banking से पैसे लेकर उनको न चुकाने की कीमत जो शेयर मार्केट को चुकानी पड़ती है वो आप अच्छी तरीके से जानते हैं। और अगर मैं इसकी लिस्ट को दिखाने की कोशिश करूंगा तो उसके अंदर आप जान सकते हैं कि बहुत बड़ा banking घोटाला इस समय सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। इस घोटाले के अंदर जो डिटेल आती हुई दिखाई दे रही है उसके अकॉर्डिंग अगर आप ये देखेंगे तो डेफिनेटली आपको मंडे को हर banking सेक्टर के शेयर के ऊपर इसका दबाव बनता हुआ दिखाई देगा। अगर मैं स्टेट बैंक ऑफ india की बात करता हूं जो सबसे ऊपर दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है, जिससे लगभग दो हज़ार नौ सौ पच्चीस करोड़ रुपए लिए गए हैं। और अगर आईसीआईसीआई बैंक के साथ देखते हैं तो वहाँ लगभग सात हज़ार एट्टी नाइन करोड़ रुपीज़ लिए गए हैं। आईडीबीआई बैंक को देखते हैं तो लगभग तीन हज़ार छः सौ उनतालीस करोड़ रुपए लिए गए हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करेंगे तो लगभग एक हज़ार छः सौ चौदह करोड़ रुपए लिए गए हैं। और यहाँ पर धीरे-धीरे जो इस पूरी की पूरी कहानी के अंदर समझ आता है कि जो मोस्ट टॉप बैंक है, और उसके साथ-साथ यहाँ पर मैं दिखाने की स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर करने की कोशिश करूँगा और बताऊँगा कि किस तरह से शेयरों के अंदर, खासकर उन शेयरों के अंदर जहाँ पर आप देखेंगे जो मैक्सिमम बैंक हैं उनमें तगड़ी दबाव की जो प्रेशर बनता हुआ मंडे को दिखाई देगा पूरे के पूरे banking सेक्टर के अंदर। जहां पर पंजाब नेशनल बैंक को आप देखेंगे तो लगभग एक हज़ार दो सौ चवालीस करोड़ रुपए, एक्सिम बैंक ऑफ इंडिया के अंदर एक हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, इंडियन ओवरसीज़ बैंक के अंदर लगभग एक हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, बैंक ऑफ इंडिया के देखेंगे सात सौ उन्नीस करोड़ रुपए, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स उसके अंदर भी लगभग 714 करोड़ रुपए, स्टैंडर्ड चार्टर बैंक, तो यानी कि किसी भी बैंक को नहीं छोड़ा गया है। और इसके साथ साथ आप देखेंगे तो सिंडिकेट बैंक जो अब केनरा बैंक होता हुआ नज़र आ रहा है, स्टेट ऑफ बैंक सिंगापुर के भी साथ अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी बहुत बड़ी जो रकम को लिया गया है। अगर इंडियन स्टेट बैंक के साथ साथ सिंगापुर स्टेट बैंक से भी पैसों को लिया गया है। देना बैंक जो अब बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर मर्ज होता हुआ दिखाई दे रहा है और बैंक ऑफ बड़ौदा जो ऑलरेडी मैंने आपको ऊपर दिखाया था, तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर दोबारा से बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर के ऊपर प्रेशर बनता हुआ नजर आएगा, जो इस हिसाब से अगर इसके अंदर देखते हैं, और लगभग 406 करोड़ रुपए वहाँ से लिए गए। आंध्रा बैंक जो अब यूनियन बैंक के साथ बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वहाँ से भी लगभग 350 करोड़ रुपए का जो पैसा लिया गया है। और उसके साथ साथ आप देखेंगे छोटे मोटे इतने सारे बैंक, जहां पर DCB bank, PNB international limited, Lakshmi Vilas bank, Indian bank, Indian bank of Singapore और एलआईसी, तो ये सारी की सारी चीज़ों में अगर इसको कैलकुलेशन किया जाता है, जिसमें लगभग येस बैंक जो बचता हुआ नज़र आ रहा है वो लगभग 2 करोड़ रुपए का यहाँ से पैसा लिया गया है। लेकिन प्रीवियसली येस बैंक खुद इतने सारे घाटे में और इतने सारे स्कैम में फंसा हुआ था, तो इस टोटल ओवरऑल की वैल्यू जो नज़र आ रही है वो लगभग बाईस हज़ार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए नज़र आती हुई दिखाई दे रही है। और अगर इस वैल्यू को कैलकुलेट करती हैं तो ये अब तक का banking सेक्टर का सबसे बड़ा घोटाला है, जिसमें विजय माल्या जी तो बहुत छोटे बच्चों की तरह इसके अंदर दिखाई देंगे। जी शिपयार्ड की बात करते तो आपको यहाँ पर आराम से दिखाई देता हुआ नज़र आएगा कि किस तरह से जो शेयर है वो कुछ ज़्यादा वैल्यू का नहीं है, लेकिन तब भी आप देखेंगे इसके अंदर लगभग जो इट्स टुडे शेयर प्राइस जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है लगभग एक रुपये बारह पैसे का ये शेयर, जिसकी टोटल कैपिटलाइजेशन जो नज़र आती हुई नज़र, यानी कि कंपनी का टोटल जो एसेट है वो लगभग 11 करोड़ रुपए का है। और 11 करोड़ रुपए का जो टोटल एसेट की कंपनी है वो बाईस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये का घोटाला यानी कि कैसे करती हुई नज़र आ रही है। अगर मैं मेरे घर का जो टोटल कॉस्ट ही 40 लाख रुपए है और मेरे को अगर कोई 500 करोड़ रुपए उधार देगा तो किस हिसाब से देगा ये समझ नहीं आता। तो ये डेफिनेटली बहुत बड़े घोटाले की तरफ जो इशारा होता हुआ नज़र आ रहा है उसको आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि अगर किसी कंपनी के शेयर प्राइस में और किसी कंपनी का जो डाटा है ही नहीं अगर, और उसके पास पैसा ही नहीं है, तो कोई कैसे उसको इतना ज़्यादा पैसा दे सकता है, ये अच्छी तरीके से समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर मैं और ज़्यादा थोड़ी सी दृष्टि आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि किस तरह से कंपनी जो आप देखेंगे लगभग उन्नीस सौ पिचासी से काम करती हुई नज़र आ रही है और टुडे शेयर प्राइस एक दो रुपये है and its current market capitalisation stands at the ग्यारह पॉइंट इक्कीस करोड़ and company has reported gross sale of तीन सौ बयालीस करोड़, टोटल इनकम तीन सौ सतहत्तर करोड़। The company has management include Rajni Paudari और रवि पुजारी, सुशील अग्रवाल, ये इस तरह से कंपनी के मैनेजिंग इंक्लूड। तो यहाँ पर ये दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली मैं कोशिश करूँगा कि पूरी की पूरी न्यूज़ आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँ, पर हाँ कुछ भी समझिएगा, आप इस बात से ये समझ सकते हैं जितनी भी बैंकों की लिस्ट मैंने आपको दिखाई है उससे ये साफ साबित होता है कि बैंकों के अंदर जो एक बड़ी मजबूती आनी थी वो मंडे को एक बहुत बड़ी गिरावट के साथ आपको जो इशारा समझ आता हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि बाईस हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए की जो रकम है वो कोई छोटी रकम नहीं होती है, जो बैंकों ने अपने एनपीए एसेट के अंदर दिखाते हुए यहाँ पर जो काफ़ी सालों से लगभग दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस का पूरा का पूरा ये मामला है, जिसके अंदर आप देखेंगे जो एजेंसियां इन्वॉल्व होती हैं इन सब के पीछे किस तरह से पैसा लिया और दिया जाता है, तो डेफिनेटली इसके अंदर एक बहुत बड़ी करप्शन की बदबू आती हुई दिखाई दे रही है। और जहां पर आप देखेंगे इस banking fraud के अंदर आप एक बहुत बड़ी जो कीमत चुकानी पड़ेगी वो सभी के सभी banking सेक्टर से रिलेटेड बैंकों को चुकानी पड़ेगी। और उसके बाद धीरे-धीरे फाइनेंशियल के ऊपर, एसेट के ऊपर ये रकम उनके सर पर दिखाई देगी, जहां पहले से ही पंजाब नेशनल बैंक हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, स्टेट बैंक ऑफ india हो एंड येस बैंक हो, जो प्रेशर के अंदर अपने पुराने जो लो हैं उनसे उबर नहीं पाए हैं। और उसके बाद एक और घोटाला जिसके अंदर आप देखेंगे किस तरह से banking सेक्टर के अंदर जो करप्शन बना हुआ है। हालांकि सीबीआई ने इसके लिए बहुत बड़ी एफआईआर ऑन सात फरवरी को जो रजिस्टर करी है, जिस तरह से आप देख सकते हैं, लेकिन जो घोटाला हो गया उस पैसे को कहाँ से अब रिकवर किया जाएगा वो देखने वाली सबसे बड़ी बात है, क्योंकि एसबीआई have having exposure of the दो हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का अट्ठाईस बैंकों की लिस्ट है जो इसके अंदर आती हुई दिखाई दे रही है। और एसबीआई के अंदर और audit has shown that between दो हज़ार बारह और सत्रह द काउज कोलैप्स। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि कंपनी जो इतनी बड़ी होने के साथ-साथ और इतने बढ़िया मैनेजमेंट के साथ साथ जो बैंक होते हैं, किस तरह से जो हम आम आदमी को तो पैसा देते नहीं है, लेकिन पता नहीं कैसे इतनी बड़ी बड़ी कंपनियों को पैसा फ्री में बांट देते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे ही पैसे बैंकों के अंदर जो जमा होते हैं उसके साथ एक बड़ा खिलवाड़ किया जाता है। तो डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि banking सेक्टर के अंदर एक बहुत बड़े करप्शन की जो बदबू आती हुई नज़र आ रही है, जो मंडे को पूरी तरीके से मार्केट के अंदर हावी रहेगा, उसको देखने के लिए डेफिनेटली हमें मंडे तक का ही इंतज़ार करना पड़ेगा।